श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दोस्तों, वट अमावस्या जो कि साल की सबसे बड़ी अमावस्या होती है और अमावस्या के दिन अगर आप कोई भी उपाय कर लेते हैं तो आपके खाते में जो भी पाप होते हैं, जो भी आपको कष्ट होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि अमावस्या का जो दिन होता है वो पितरों को समर्पित होता है और 6 जून ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की, जेठ महीने की कृष्ण पक्ष की अमावस्या है। तो इस दिन अगर आप शाम को एक दीपक प्रज्वलित कर देते हैं तो आपके घर की जितनी भी निगेटिविटी है, जितनी भी निगेटिव ऊर्जा है, वो सब खत्म हो जाती है। अगर आपको लग रहा है कि आपके पितृ खुश नहीं हैं, पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप ये उपाय ज़रूर से करें। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपके पितृ खुश नहीं हैं, तो थोड़ी सी जानकारी दे देती हूँ। गुरुजी ने अपनी अक्सर कथाओं में बताया है कि अगर आपके कोई भी शुभ काम बनते बनते रह जाएं, आपकी आप नौकरी करने जा रहे हैं, आपकी नौकरी लगते लगते बस एक कारण से छूट जाए, आपके कोई अच्छे काम जो कि देरी से हो रहे हैं, आपके घर में बहुत ज़्यादा कलेश हो रहे हैं, बीमारी बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां आ रही हैं आपके घर में, समझ जाइए कि आपके पितृ खुश नहीं हैं। और पितरों को खुश करना बहुत सरल उपाय है। पितरों को खुश करना ऐसा नहीं है कि पितृ नाराज़ हो गए तो आपके पितृ खुश नहीं होंगे, उनको बहुत सहज और सरल तरीके से हम खुश कर सकते हैं। बस आपको वो उपाय करने हैं। कौन-कौन से उपाय करने हैं, चलिए आज बात कर लेते हैं। क्योंकि आज है अमावस्या, तो अमावस्या के शाम के समय, मतलब जब प्रदोष काल हो जाए उसके बाद जब हम दिया वंदना करते हैं, शाम की आरती करते हैं, तब हमें ये दीपक लगाना है। और कैसे दीपक लगाना है वो इस वीडियो में जान लेते हैं। गुरुजी ने अक्सर अपनी कथाओं में बताया है कि जो किचन होती है, जो हमारी रसोई होती है, वहाँ पर पितरों का निवास होता है। और अगर पितृ जहाँ पर निवास कर रहे हैं, जिस घर में बहुत ज़्यादा कलेश हो रहा है, लड़ाई दंगे होते रहते हैं, पति पत्नी में छोटी छोटी बात को लेकर मतभेद होते हैं, तो समझ जाइए पितरों का आशीर्वाद प्राप्त नहीं हुआ है। तो ऐसे में रसोई घर के पास आपको एक दीपक प्रज्वलित करना है। दीपक कैसे लगाना है वो इस वीडियो में बात कर लेते हैं। आपको एक दीपक बनाना है आटे का, ठीक है, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, एक दीपक बनाइएगा पितरों के निमित्त। और उसके बाद अब आप बात करते हैं कि आपको उसमें घी डालना है या तेल डालना है। तो देखिए, अगर सरसों का तेल है तो सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप अगर गाय का घी है तो गाय का घी भी डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तो तिल का तेल भी डाल सकते हैं। कोई भी आप चीज़ हो वो डाल लीजिएगा। उसके बाद आपको ना लंबी बत्ती का प्रयोग करना है पितरों के लिए, और एक काले तिल ज़रूर से डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, आज बट अमावस्या है तो एक दीपक बट के वृक्ष के नीचे अवश्य लगाएं लक्ष्मी प्राप्ति के लिए, और आप पीपल के वृक्ष के नीचे भी एक दीपक अवश्य लगाएं, तो उससे आपको पितरों को खुश करने का तरीका मिल जाता है। पितर आपके खुश हो जाते हैं और आपको आशीर्वाद देते हैं, क्योंकि जेठ महीने की जो अमावस्या होती है वो सबसे बड़ी अमावस्या होती है। ऐसे में अगर आप अपने पितरों को खुश कर लेते हैं तो आपके जो भी रुके हुए कार्य होंगे वो सभी कार्य बनने लगेंगे, बढ़ने लगेंगे, आप बढ़ोतरी करने लगेंगे। तो आप ये उपाय ज़रूर से करें। और दूसरा जो दीपक है वो आपको कहाँ लगाना है, चलिए बात कर लेते हैं। आपको लगाना है एक दीपक जो रसोई होती है वहाँ परिंदा होता है, वहाँ पर आपको एक दीपक रख देना है। और दूसरा जो दीपक आप लगाएंगे वो दीपक आपको दरवाजे के बाहर लगाना है, अपने मेन गेट के सामने सीधी तरफ। जब आप अपने मुख्य द्वार पर द्वार की तरफ मुख करके, घर की तरफ मुख करके खड़े होंगे तो सीधे हाथ पर आपको वो दीपक प्रज्वलित करना है। उसमें आपको कैसे प्रज्वलित करना है, पहले थोड़ा सा आप चावल डाल लीजिएगा नीचे, क्योंकि खाली दीपक ज़मीन पर नहीं रखते हैं, क्योंकि धरती माँ वो उसका जो भी फल होता है वो स्वीकार कर लेती हैं। तो ऐसे में आपको चावल थोड़े से डालने हैं। चावल के बाद वो दीपक आपको रख देना है और दीपक रखने के बाद अपने पितरों को, अगर लंबी बत्ती है तो दक्षिण दिशा की तरफ करके मुख रख दीजिए, अगर चार बत्ती लगा रहे हैं तो फिर किस किसी भी दिशा में रख सकते हैं। और अपने पितरों को खुश करने के लिए थोड़ा सा उसमें काला तिल डाल दीजिएगा। फिर देखिए आपके रुके हुए कार्य कैसे बनने लग जाते हैं, कैसे आपके सभी जो भी लड़ाई झगड़ा जो भी कलेश होते हैं वो सब खत्म होने लगेंगे धीरे धीरे। तो ये उपाय आपको कैसा लगा है ज़रूर से कर लीजिए। अगर आपके घर में भी आपको लग रहा है पितृदोष है तो पितृदोष आपका शांत हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम और हर हर महादेव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मिलते हैं दूसरी वीडियो।